Hello friends, welcome back to Talat menu kitchen. आज तलत के किचन में बन रहे हैं PhoolGobhi ke kabab। जो बच्चों को गोभी पसंद नहीं आती है, लेकिन कबाब वो बहुत ही शौक से खाते हैं। ये देखिए, मैंने एक गोभी ली है जिसको साफ कर लिया है, धो लिया है। ये देखिए, नीचे से उसका डंठल जो है वो मैंने तराश दिया है और इसको मैंने पानी में उबाल लिया है। ज़्यादा नहीं उबाला है, ना कच्ची है और ना ही ये पकी हुई है। ये देखिए, अब मैंने इसको छुरी से बारीक बारीक कतर लिया है, काट लिया है। बिल्कुल बारीक हमको काटना है क्योंकि हमको कबाब बनाना है, इसलिए हमको काफ़ी बारीक करना है। ये देखिए, मैंने छुरी की मदद से इसको काटा हुआ है और बिल्कुल बारीक कर लिया है। अगर आप चाहें तो कद्दूकस से भी इसको कस सकती हैं। ये देखिए, बिल्कुल बारीक बारीक हो गई है। PhoolGobhi ke kabab हैं। अब मैंने आलू लिए हैं उबले हुए। तीन आलू मैंने मीडियम साइज़ के उबले हुए लिए थे जो कि मैश कर लिए हैं। अगर आप चाहें तो कद्दूकश भी कर सकती हैं उसको। और मैं इसमें मिला लूँगी। काफ़ी टेस्टी बनते हैं PhoolGobhi ke kabab। एक ही चीज़ सब्ज़ी खाते खाते परेशान है तो क्यों ना हम किसी भी तरीके से उसको टेस्टी और भी टेस्टी बना सकते हैं। वही मसाले हैं, वही सब कुछ है, लेकिन बनाने का तरीक़ा कुछ अलग है। बस एक मीडियम साइज़ की मैंने प्याज है जो कि बारीक कतर ली है, ये डाली हुई है। धनिया और पुदीना फ्रेश मैंने जो था वो कतर लिया है, वो डाला हुआ है एक कटोरी। ये देखिए, और मैंने दो हरी मिर्च ली हैं जिनको बारीक बारीक कतर लिया है। मिर्च आप हस्ब ज़ायका डाल सकते हैं, कम भी कर सकते हैं या नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन काफ़ी टेस्टी हो जाता है हरी मिर्च डालने से भी, क्योंकि सारे मसाले इसमें। अब मैंने हस्ब ज़ायका इसमें लाल मिर्च डाली है, आप कम और ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, क्योंकि कबाब हैं तो चटपटे होना ज़रूरी है। अब मैंने इसमें एक चम्मच डाला हुआ है गरम मसाला और एक चम्मच मैंने कुटा हुआ इसमें धनिया डाला हुआ है। ये देखिए, मैंने सूखा साबुत धनिया जो था वो डाला है कुटा हुआ। एक चम्मच मैं इसमें अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं।
क्योंकि थोड़ा सा खटाई होना भी इसमें ज़रूरी होता है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच मीट मसाला, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं। और एक चम्मच मैंने इसमें धनिया डाला है। धनिया मैं इसमें दो चम्मच डालूँगी। सूखा पीसा पाउडर है ये। ये देखिए। और अब मैं इसमें बेसन डालूँगी। मैंने बेसन जो था वो रोस्ट कर लिया था, तो मैं इसमें तीन चम्मच बेसन डाल दूँगी। ये देखिए, अब मैं इसमें दो चम्मच तेल डाल दूँगी। रिफाइंड तेल मैंने डाला हुआ है और हस्ब जायका हम इसमें नमक डालेंगे। नमक भी आप कम या ज़्यादा जैसा भी आप टेस्ट आपको लगता हो वैसा डाल सकती हैं। इन सारे मसालों को अब मैं आपस में मिला लूँगी और मैंने एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला हुआ है। ये देखिए, अब मैं इनको अपने हाथों की मदद से मिला लूँगी ताकि ये मसाले, आलू और गोभी जो है वो आपस में मिक्स हो जाए। ये देखिए, अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो इसको लाइक करिए, अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको कैसे लगे कबाब। ये देखिए, मैंने इसको मिला लिया है। अब मैं इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए ढककर रख दूँगी। को ज़्यादा नहीं रखना है क्योंकि नमक पड़ा है तो पानी छोड़ सकते हैं। अब देखिए, मैंने एक पैन में तेल गरम किया हुआ है। मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप चाहें तो रिफाइंड या घी में भी इसको शैलो फ्राई कर सकते हैं। अब मैं थोड़ा सा पानी हथेली पर अपने लगा लूँगी, ये देखिए, और थोड़ा सा बैटर लेकर, बहुत इजी है। ये देखिए, अगर आपका ज़्यादा नरम हो जाए तो आप बेसन उसमें एक चम्मच और मिला सकते हैं, लेकिन मेरे लिए ये परफेक्ट है। ये देखिए, इसी तरीके से हम दूसरा कबाब बना लेंगे।
ये देखिए, मैंने दूसरा बनाया हुआ है। गैस का फ्लेम मैंने बहुत ही स्लो कर दिया है, क्योंकि हल्की आंच में ये अंदर तक सिक जाएंगे। देखिए कितना अच्छा इनका कलर भी आया हुआ है, काफ़ी टेस्टी भी लगते हैं। एक बार ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आते हैं ये। पूड़ी पराठे के साथ बहुत ही शौक से खा लेते हैं रोल बनाकर। हल्की आंच में जितना ही इनको सेकेंगे उतने ही क्रिस्पी बनेंगे और अंदर से सीख जाएंगे, कच्चे नहीं रहेंगे। ये देखिए मैंने हल्की आंच पर सेका हुआ है, कबाब बहुत ही अच्छे कलर के हो गए हैं, बहुत ही क्रिस्पी हैं, टेस्टी हैं। एक बार आप ज़रूर बनाइए। PhoolGobhi ke kabab हैं, आपको काफ़ी पसंद आएंगे, आप ज़रूर ट्राई।